हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं क्या यार वांच तुछ से एक मिर्ट भी अंदर नहीं रुका गया क्या यार तुम तुम तो फार गया है मैं टेंशन नहीं लेता यार क्या यार गाइस तुम लग पानी के अंदर एक मिर्ट भी अपनी सांस नहीं रोख सकते कॉम्पेटिशन क्या खाग जीत होगे तरही इसरे नाद पानी नदर मैं रोख सकता हूं रोहे गजी साड़े पानी के लिए पईचन के लिए पहुंचना यार जालौ जालौ हां चलो जालौ आरे काईस क्या चलो चलो अभी भी पानी के अंदर है आरे अरे आंचुल हमारा चाम्पियन उसे कुछ नहीं होगा Oh my god! एक मिरिट! वाव! तेट मिरिट हो गया? अल्शुल! वैल्टा! जाएज गयाज लेट फॉर हम ना? आरे यार वह हमें ऐसे इंतिजार करवाएगा और वह बीछे से निकल जाएगा जाल यार रोहेद और वह पहले भी इसा कर चुक है तुझे पदा है ना? कम ओन लेट्स लीव या टूमिट्स गाइज इस रेकॉर्ड अल्शुल! तुम बाहर आरे हो कि नहीं? हम निकल रहे हैं अंसमी कहा है? अरे? एलग तो चलेगे? लगता सियाडी बुलाना पड़ेगा जल्चो जल्दी यार कमपिटिशन के लिल्ले इट हो जाएगा जल्दी चलो यार कहां चले गए थे तुम लोग? अरे हम लोग वो प्रैक्टिस करने गए थे यार अच्छे से प्रैक्टिस कर ले है ना आज स्विमिंग कॉमपिटिशन में आर्जे कॉलेज को हराना ही है हाँ हम जीतकर ही रहेंगे यू डॉन्ट वरी अरे अब हम लोगों कंदर जाने भी दूगी आप लेकिन अंशुल का है अभी तक आयने क्या अंशुल अभी तक नहीं पहुचा नहीं गाइस स्विमिंग कॉमपिटिशन चुरू होने में सिरफ अर तीस मिनिट रह गय है और यह अंशुल क्यों नहीं पहुचा अभी तक मेडम वह भुच जाएगा या राइट पर अगर वह ताइम पर नहीं पहुचा तो लोग प्रिया अगर वह वह वथ नहीं पहुचा तो हमें बहुत अग्सान हो जाएगा और ये तूम नहीं पहुत दाएगा जाएगा टाइम आट खोडाएगा वीर में और ये जमोडारी तुम्हारी है वीर ना पर देखो जरा यह अकेले आया था कि नहीं साफ इसके साथ इसके तीन दो स्थार जिन में से दो लड़के थे और एक लड़की मैंने उन्हें जाते हुँ भी देखा इजे लगा सारे लुग चले गया होंगे उस सिर्भी से छोड़की क्यों गया है आपस में जगड़ा हुआ था क्या पता नहीं साफ यह सारे दोस्त नहां तरने के लिए आते थे और इसका नाम सायद अंशुल है अंशुल जी बिलकुल अकड़ गई है बोड़ी नीली पड़ गई है अबजी इसका बोड़ी टेमपरेचर कुछ जादा ही थंड़ा है इसका शरीर अरे हाँ बोड़ थंड़ यह इतनी जल्दी बोड़ी इतनी ठंड़ी कैसे हो गई उंगलिया कड़क हो गई है खुलने रही है यह क्या है इसके आत्मे पसब देना अजय किसी रस्सी का हिस्सा हो लगते पानी के अंदर इसने किसी रस्सी को पगड़ की खीचा होगा इसलिए इसका आप कड़ गया पानी के निचे रस्सी से क्या कीच रहोगा अंदर जाके देखना पड़ेगा पुर्वी अंडर वोटर गेयर मंगा लो प्रेडी आसवाच चेक करो देखो कुछ मिलता है क्या साब पानी बहुत ठंडा है ठंडा तो बहुत है इतनी कर्मी में इतना ठंडा कैसे पानी तंडा पानी बहुत है युझ बहुत है यह करना दूझा करो। घब लुबापके लुबारो मामचे लुबारो में लुबारो नफ जब अर्वा कुछा है कर दो जए तक रख दो रूप ए लाग गूगाए। रख़ग मंदोगगजर झाँ में दो यह वड़गा करें वागा चाह चाह जा ज़र नपर दोस्ते हाव जए जई को दोसद्ट को दोस्तर प्रीट पर जड़गर को अचाह जए जए राट कि अप्सुर्णाओं शुट जा कि सिर्ड़ gonna cut कि अपने मौड़ दो पाप्ड़ कि अपने कि अपने कि अपने जास कि अपने कि fine कि अपने बहा कि अपने बुद मेंगा जो पारका हो खाला कि भुभाने कि अप्रों को कि अटिता से हुआ सकती अज़ेक कि अपिता है जा हुआ ह दो चाहँ कि अज़ इय कर दो बाद हो दो खला कि अीज मेर रिए कर देड़ कर दो कर दो है कर दो कर दो ठीकुर्बारा चाहता है लोट है यह यहार ओफ फ्राफ जीवड़ा लेफ लुए जीवड़ा जीवड़ा जीवड़ एपता है यह लो अई यो के हैं है पानी ज्यादा गारा नहीं है फार थंडा बहुत तो पानी ज्यादा थंडा हो गया है मतलब पानी से वेकी इससे में ज्यादा थंडा है हाँ यार सिर्फ एक हिस्से में बागी जिगह है निंए ऐसा कैसे हो सकता है ये पानी ये टेंपरेचर ऐसे रहे था का हमेशा नहीं साब 5 साल की नोगरी में पहली बार ऐसा देख रहा हूं और यह है है यह मिल है तो कहीं अंचुल पानी के अंदर इन हीरो के चकर में तो नहीं कहा था हो सकता है लेकिन अंदर कोई रसी वसी नहीं मिली यह रसी का निशान कहां से आया है सर टेक पड़ आफ रड़ी सर यह साइकल यहां पर पड़ी हुई थी और बैग में से अंचुल का आयकाड मिला है जे जे एंजी कॉलेज ओ यह क्या है टायर के निशान लग रहे यह टायर के निशान किसी टेम्पो या रिक्षा क्या होंगे रसी? यह ऐसे ही रेशे हमें अंचुल के हाथ में मिला है सर लगता है किसी ने रसी को पानी में से निकाल लिया और चलता बना यह अंचुल उसके दोस्त यहां साइकल पर आये थे तो जो कोई भी यह रसी यहां से लेकर गया है यही से कुछ पता चलेगा यही बुए यही बुए यही बुए यही बुए सर, यह अंशुल तो स्विमिन्ग जैंपियन था, फिर यह ढूपके कैसे मरा? वही तो कड़बर है पुर्मी, यह स्विमिन्ग जैंपियन ढूपके कैसे मरा? सर र्काटेकर ने कहा कि अचुल के कुछ दोस्त उसे वहां तालाब में चोड़ कर भाग गए हमें यह पता करना है के अंशुल के वो दोस्त कौन है जलो देखते हैं एलड़के सॉरी अंकल सॉरी सॉरी अंकल मोता है तो कह ताता जी मोलेगा चलो लो या मैं और इंतिजार नहीं कर सकती हमें कॉंपटेशन अभी शुरू करना पड़ेगा प्लीस मेडम अंशुल भी आता ही होगा नो बोड़ा सा रुख जाओ आप इक्सक्यूज मी हम लोग सी आइडी से सी आइडी से सर आप यहां तो स्पोर्ट्स इवेंट हो रहा है आप लोग यहां पे अंशुल के लिए बेट कर रहे हैं क्या जी सर पिछले दो गंडे से में कॉंपटेशन चुरू करने के कोशिश कर रही हूं पर उसका तो कोई पता तु चुप बेट बच जब तक अंशुल नहीं लोटेगा तब तक हम बहार नहीं निकलेगा तु कार्स मैंने तु लोग ऐसे कहा तक हम थोड़े तर और रुख जाए अरे कहा दो उमने बहुत कुछ था क्या अंशुल लोटा हम लोग C.I.D. से दर्वाजा कोलो दर्वाज साथ, साथ, सारी साथ, सा बर्ए अंशुल को भाप पाने में दूब कर मरने के लिए चोड़ा है, और यहां उसका इंतरार करने का नाटक कर रहे हो तुम लोग अन्शुल मर चुका है अन्शुल मर चुका है? डालाब में उसके लाश मिली है सर सर, हम लोगों को इस वारे में कुछ नहीं मालूम था सर उसे वहाँ तालाब में अकेला चोड़कर क्यों आये सर हमें सच में नहीं बता था, गेम खेलने गए थे हम दो वहाँ गेम खेल रहे थे? कैसा गेम, मौत का गेम? नहीं नहीं सर, हम तो सिर्फ देख रहे थे कि कोन कित्मी दिर साथ रोपकर पानी के अंदर रह सकता है पर सर यह आइडिया भी अंशुल का ही था हाँ सर, अंशुल थो एक स्विमिन चैंप था हमें नहीं बदा था कि वो ऐसे मर जाएगा सर, वो यह से कही बाहर कर चुका है वो पानी के अंदर रहता है और वो निकलता कहीं ओर से लेकि फिर भी ठीक टाइम पर पहुँच जाता है अंशुल को पानी के अंदर क्यों छोड़ के आए तुम लोग क्योंकि वो मेरे पैरों में कुछ रसी से साटक गया था, और मैं डर गया था, सर ठंडा पानी और रसी समक्तमे सर्च जब ये लोग पानी के अंदर गए तो रसी पानी के अंदर ही थी और अंचुल का हाद भी कटा हुआ था रसी से आप लोग ने और क्या देखा पानी के अंदर है एक पाउच जैसे कुछ पेले कलर का चाली वाला हाँ मैंने वसे पाउच दिकषा के हाथ में देखा था पाणी के अंदर नहीं कॉन दिकषा वो दिखषा अन्शुल की गर्फिर्ड अंशुल की गर्फिर्ड , दिकषा क्या ? वो भी शामिल थी ? गेम में ? नहीं सबढ वह जब अन्शुड वहाँ पोच थी और अन्शुड कोई ने उसके हाथ में एक पाउच थमा दिया लेकिन अन्शुल ंसे वह लौटा दिया फिर भी डिक्षा अन्शुल के साथ दबरदस्ति कर रही थी पाउच को बहरा बार अन्शुल के हात में रस ती कामेले वो इसी कॉलेज से है सर तो यह ही गई मिल जाएगी एक्स्क्यूज मी यह दिक्षा कहा हमे लेगी इस अगी वो रही यह? हाँ, थैंक्स दिक्षा? जी जी सु एक बात बताओ किया तुम अंशुल से मिलने गई थी जी सु मैं गई थी और तुमने उसके आथ में एक पाउच दिया था? जी दिया था क्या था उस पाउच में? अंशुल ने मिझे काफी सारे गिफ्स दिये थे बस उसी को लटाने गई थी क्यों? गिफ्ट को लटा दिया? वो हमारा कल रात को ब्रेक अप हो गया था मैंने उसे छोड़ दिया है बस इससे लिए सारे गिफ्स उसे लोटाने गई थी क्यों? ब्रेक अप क्यों गई? गल्ती उससे नहीं मुझसे हो गई थी मैं उस पे शक कर रहे थी कि वो किसी और के साथ घूम रहा है बस उसका पीछा करते करते कल रात को तुम? तुम यह क्या कर रहे हो? अंचुल अंचुल छोड़ो अंचुल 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 तुम्हारा पीछा कर रहे हो मेरा पीछा लेकिन मेरा पीछा यहां पी क्यो कर रहे हो इतनी रात को तुम तुम इतनी देर इतनी रात को यहां क्या कर रहे हो? किस से में लाया हो तुम? अरे किसी का इंज़ान ने कर रहे है यह क्या पकवास कर रहे हो? क्या बोल रहे हो तुम इस वाहत? अंचुर, यू यू दून्ट लव में अनिमोर ना, पिछले कुछ हफ्तों से तुम्हारा ध्यान कहीं और ही है, तुम, तुम किसी और को पसंद करते हो ना मैं यहां पर बहुत सरूरी काम से आया, और मैं काम करता हूँ, मैं तुम्हें कल बात करता हूँ इस बारे में, अभी ना, यहां पर इस तलाब में कुछ आने वाला है, और अगर वो चीज मेरे हाथ लग गई ना, तो हमारी लाइफ बन जाएगी अचुदम गया के रहाँ, इस चुछ करता हूँ आपे हुआ आपे हुआ करता हुआ अजदम हुआ आपे हुआ आपम वो आप तुम यहां किसी को नहात देखने आयों, हाँ? अरे, मैं बहुत सरूरी कामसा है था, तुमने देखा, वो चीज दलाप के अंदर ही चुपाई गई है अंचल, तुम पागल हो गया है, हाँ, मैं पागल हो गया हूँ, एक काम करोगी, तुम यहां से दफा हो जाओ, और मुझे माफ करो, जाओ जो मिलना है, कल मिल के बाद बता दूब, चलो जाओ यहां से सर्व भूट वाला आदमे इतनी राद गया है, पाने में क्यों कोदा होगा, उन हीरों के लिए, हो सकता है देख, पर एक बात समझ में नहीं आ रही है कि, अंचल को उसके बारे में कैसे पता चला, यह कुछ और ही चक्कर है, जर सारूंकी, बड़ी आसानी से इसकी उठी खुल रही है, हाँ, दिखने में आसान है बहुस लेकिन आसान दरसल है नहीं, देखो सब पसीने पसीने हो रो, दरसल इसकी लाश सर्दी के वज़े से इतनी अकड गए थी, कि पूरी लैब के सी मुझे बंद करने पड़े, हीरा, टाइमन, मतलब हमारा शक्स ही था, या इन्चुरी, हीरो के लिए ही उस तालाब में पानी के नीची गया था, हीरा लेने गया था और पामात हो गई, मुश्किल से एक हीरा हाथ लगा, मुश्किल तो जरूर हुई होगी दया, तो कि इसकी मौत हुई है सर्दी की वज वही हिस्सा ठंडा किया गया, हाबस, शरूर शायद किसी ने पानी में बर्फ के सिली डाल दिया, अब अब बर्फ का स्लैप इतनी आसानी से पानी के नीची नहीं जाता दया उसे तो बजन्दार चीज बानने बड़ीगी तब वो पानी के नीची जाएगा ना परफ, शर बर्फ की सिलि वहाँ पर टेंपो मेलाई गई होगी मतनले जो कुछ भी हुआ है इन इेरो के वजे से ही हुआ है लेकिन सर इन हीरो के बारे में तो किसी को कुछ पता ही नहीं ना ही अंचूल के दोस्तों को और ना ही उसके कॉलेज में किसी हाँ अभी हम पता लगा लेंगे अंशुल के घर की अच्छी तरह से तलाशी लेते है कुछ न कुछ तो ज़रूर मिलेगा और एक बादसा अगर बर्फ की सिल्निया डाली गई या पानी धंडा करने के लिए तो वो आसपास के किसी बर्फ की कारखाने से लाए गई होगी हाँ तो वे आसपास जितने में बर्फ की कारखाने है वहाँ से पता लगाते हैं किसने बर्फ की स्लैब्स खरीदे थे आप लोग? जी हम लोग CID से अंशुल का कुछ पता चला? जी हाँ, पता चल गया I mean वही बताने हम मतलब देखिए, दरसल हम आपसे अंशुल के बारे में कुछ पूछने आए हैं अंशुल के बारे में पूछता आज? क्यों? क्या हुआ? उसे हीरे पसंद देख्या I mean वो हीरों का बिजनेस करता था हीरे? क्या बात कर रहें आपसर? अंशुल के पापा की जाने के बाद हीरे तो बहुत दूर की बात है पीतल भी बहुत मुश्कल से नसीब होता है कहीं ऐसे तो नहीं कि आपको पता ना और वो बिजनेस करता हो जिसका बेटा हीरे जैसा हो ना उसे हीरों की क्या ज़रूरत? हर बात में अवल है मेरा बेटा फिर चाहे वो बढ़ाई हो या खेल कूल हम अंशुल का कमरा देख सकते हैं? हाँ हाँ, जरूर देखिए पांच लाग कैश इतने सारे पैसे? कई अंशुल वाक्य में हिरों का व्यापार तो नहीं करता था हेकी घर में रह रहे हैं मा और बेटे हैं और मा को कुछ पता ही नहीं करता है अँजेद हम देवी परसुत में बैंक डखेती झाल यह पन्शुल का यहरो के डखेती तर नहीं करता था कोई गंग वैं में तो नहीं है भू लूंदरा जून फ़ोटीस और फ्तीस जून इस दिन डखेती हुई है, उस दिन तो अंशुल जरूर से गड़ाब होगा उसकी माँ से पूछ लेते हैं सब के बारे में हम ये पांच लाग रुपए कैश मिले हमें अंशुल के कमरे से इसके बारे में आप कोई बता सकते हैं? नहीं सर, ये कहा से आए? मैं हमें शक है के वो 15 जून और 21 जून और 30 जून 15 जून और 31 जून को अंशुल कहा तक कुछ याद है आपको? अब जी सर, हम गाओं गए थे अंशुल की कॉलेज की चिप्टियों में मैंने तो अभी तक टिकेट भी संभाल कर रखा है मैं अभी दिखाती हूँ आपको याद वो अंशुल के बारे में बताना तो पड़े गई सर, मैं देखते हूँ याद मिल गया ठीक है, थैंक यू, थैंक यू परिए मच आँ, देख लो यार, अगर अंशुल ने चोरी नहीं किया है तो फिर ये चोरी की कटिंग उसने क्यों रखी हुई है कहीं चोरों को जानता तो नहीं था हाँ डोक सर, क्या ओक, ओक सर तालब के अंदर से जो हीरे मिले थे, जो अंशुल के मुट्चे में मिले थे, नकली है या, मतलब अंशुल नकली हीरों के चक्कर में मारा गया शाद अंचुल को पता नहीं था कि हीरे नकली है लगता है ये पूरी एक साजिश है ताकि अंचुल तालाप के अंदर जाए और मारा जाए ये तो बड़ा चक्कर हो गया एक काम करते हैं जिन जिन दुकानों में डेकाती हुई है वहां की CCTV फुटेज दियान से देखते है पता तो चले ये असली नकली हीरों का खेल खेला किसने ये सर ये पंदरा जून की रॉबरी का फुटेज है दुकान के अंदर के कैमरा का फुटेज ये है 21 जून की रॉबरी का हुम में दुटागाए हुम हुम में दुकान की रॉबरी का ये दुकान की रॉबरी का फुटेज अब जी तेक बड़, इस शॉर्ट को फ्रीज करो यह जूते, जूते भी जूम करो जड़ा जूता? कहां पे देखा हैं जूतो को दया सब मैंने यह जे एंजी कॉलेज के लॉकर्नों में देखा सर लेकिन सर, इस डिजाइन के जूते तो कहीं लोग पहनते हैं क्यों, तुम्हारे पास भी ऐसी जूते? सर, तालाप के पास एक बर्फ का कार खाना है एक किलो मेटर की दूरी पर माई से बर्फ खरीदे गई थी क्या, बता लगाया किस नहीं खरीदा था बर्फ? सर, दो लड़के आये थे उनके बारे में कुछ पता चला, उलिया वागे रहा कुछ? सर, वो कार खाना वाला कह था कि यह लड़के कुछ अठ्रा उन्नी साल के थे चेहरा तो उसने देखा नहीं एक खुलिया मिला है, बड़ी मुश्किल से वो भी आदा टोपी से ढखा हुआ है ओ, तो इन दोनों चोरों में से एक ये है अब ये देखना है कि ये जूते इनके पास है क्या सुना है संक्रमन ज्वेलर्स में नया माल आया है क्या बोलता है, लुटले चल, आज हाथ साफ करी लेते हैं लेकिन सबसे बहले बॉस को पूछना पड़ेगा अगर मना कर दिया तो देख, पूछने की कोई जरूत नहीं है चल, आज जाकर हाथ साफ करी लेते हैं नहीं नहीं, पंगा लेने की कोई जरूत नहीं है मैं बहुस को मेसेज करता हूँ अरे संक्रमन ज्वेलर्स में नया माल आया है हमला करे मेसेज कर दिया, रुख जाए येस आए अिरव थैंस येस झाल येस थैंस येस ये-जे ये-जे झाल जल्दी कर जल्दी अजी रुक तू क्या दास सुन कोने यार लगता है आज तो हमारी लटरी लग गई दुकान तो ठीक है लेकिन चल्दी सामान रख चल अबी चल्दी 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 यह क्या हो रहा है सब कोई भूतु तो नहीं कि याईडी कि वाले की खरीदारी हो रही थी अब थोड़ी सी खरीदारी हमारे दुकान से भी कर लो चल भाग करता करता मुतु आप बोची तक है दीड़ा कि सब्सक्राइब नहीं अबया है एーブ सिर्ण जावा ाप्र्ण वपकी कि यां इटर्ण गार कि अऔकी सुआ। प्रूब। अंशुल को एक बहुत ही अद्बुत तरीके से मारा है तालाप के एक हिस्से वे बर्फ किसली डाल के उसे और थंडा किया गया और वो बर्फ यहीं के पास के कार खाने से लाई गई है और उसे लेने गए थे दो लड़के टेमपो में और वो दो लड़के रात में जेवरों की चोरी करते हैं और दिन में कॉलेज में पड़ाई और वो है तुम रोईट और पंच अब अब बताओ कैसे मारा तुम लोगों ने अंचुल को सर हमने अंचुल को नहीं मारा हमें तो सिर्फ तैयारी करने को कहा गया था सर यहाने के तीस मिनिट पहले ही हम बर्फ को टेमपो मिलाए और फिर बड़े मेनच से हम वो बर्फ तालाब में ले गए और फिर बर्फ के स्लैप्स को पत्थरों से बांद कर तालाब में डाल दी है और उसराथ पानी में कूदें ताके अंशुल को यकीन हो जाए कि वो हीरे वाकई इस तालाब के अंदर छुपाएगे सर हमने उसे एक फेक कॉल के जरिये बता दिया था कि रात को बारा बज़े कोई तालाब में हीरे छुपाएगा हेलो हाँ आज रात को बारा बज़े तालाब में हीरे चुपाने का फ्लैन है नकली हीरे नकली हीरों का पॉच तुम लोगों ने वर्फ के नीचे दबा दिया हाँ सर और रसी को पूल से बांद दिया था और सर उसमें उसमें एक सेंसर भी बांदा था और अंशुल जैसे ही नीचे गया सेंसर लगा था तो रिमोर्ट भी जरू किसी नी दबाया हो गए सर आप हमारे यकीन कीजिए अंशुल को मारने का हमारा कोई प्लान नहीं था हमें तो पता ही नहीं था सर कि इसका अंजाम यह होगा हाँ सर हम तो लॉकर रूम में भी इसी बात को लेकर जगड रहे थे किस ने दबाया रिमोर्ट तुम लोग नहीं बताओगे तो फिर हम बताते हैं तीन लड़के पानी के अंदर थे और एक लड़की बाहर थी प्रिया जी तुमने रिमोर्ट दबाया जैसे ही तुमने रिस्टी को हिलते हुए देखा यह को पता चल गया कि अंशुल पानी के नीचे पहुच गया उसने उस रिमोर्ट का बटन दबा दिया और थोड़ी दिर बाद उस रस्टी को निकाल दिया अब बता परी है क्यों किया तुमने यह सब तुझे अंशुल को किसी भी हालत में मारना था निलालची इंसान को जिन्दा रहने का कोई हक नहीं है अंशुल को पता चल गया था कि रात पे जेवरों के चोरी मैं करवाती हूँ और वो वो मुझे ब्लैक मेर कर रहा था मेरा पीछा ही नहीं चोड़ रहा था सिर्फ इसले तुमने ये ये प्लान बना है जी परना पूरे कॉलेज में मेरी बतना भी हो जाती च्या लगा तुम्हें बर्फ का इस्तमाल करने से सारे सबूत पिगल जाएंगे इतना दिमाग पढ़ाई पे लगाती ना बहुत फाइदा होता तुम्हारा पर अब तो सिफ नुकसान ही नुकसान है अंशुल का खून किया है तुमने पर मिला क्या जिन्दगी बर की बदनामी और जेल की सलाक है झाल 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 झाल